हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद तो यही होगी कि आप सब सही होंगे। और फ्रेंड्स, आज हम लेकर के आए कुर्ती की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो फ्रेंड्स, ये हमारा कुर्ते का कपड़ा है, यानी कि कुर्ती का कपड़ा है। हमने इसको फोल्ड कर लिया। फोल्ड मैंने अभी करा था आपके सामने। तो फ्रेंड्स, ये मैंने फोल्ड कर लिया अच्छे से और इसको फोल्ड करने के लिए अब मैं इसकी लेंथ नाप लूँगी। लेंथ चाहिए मुझे इसकी सैंतीस इंच। तो सैंतीस इंच मैंने इसकी लेंथ रख दी और मैंने सैंतीस इंच लेंथ रखने के बाद मुड्ढे रख, यानी कि शोल्डर रख दिए छः इंच और मुड्ढे रख दिए मैंने ये साढ़े छः इंच और फ्रेंड्स चेस्ट रख दिया मैंने आठ इंच, यानी कि बत्तीस का बत्तीस का मैंने आठ ही इंच रखा है उसको चौथाई भाग में लेकर के डिवाइड करने के बाद। तो फ्रेंड्स इसको मैंने बत्तीस इंच और कमर मैंने तीस है तो मैंने सात इंच रख दी चौथाई भाग में। तो फ्रेंड्स मैंने इसके सात इंच और नीचे या जहाँ पे हम चाक रखते हैं तो वहाँ पे भी मैंने आठ इंच, तो यहाँ दावन भी मैंने आठ इंच। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, ये जहाँ पे मैं लाइन खींच रही हूँ, और यहाँ मैंने दो दो इंच एक्स्ट्रा लिया है कमर पे और चेस्ट पे। लेकिन फ्रेंड्स मैंने यहाँ दो इंच एक्स्ट्रा लिया है, यहाँ पे हम चाक खोल देंगे लेकिन यहाँ हमारे चाक नहीं खुलेंगे। तो फ्रेंड्स इसको हमने इस तरीके से यानी कि निशान लगा चुके हैं। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स एक निशान हमारा बिल्कुल परफेक्ट फिटिंग का है, जो हमारी कंप्लीट फिटिंग है, और दूसरा निशान हमारा इस पर हमारी कटिंग हो जाएगी। तो फ्रेंड्स हमने जब भी कपड़ा काटे तो दो इंच एक्स्ट्रा ही रखना चाहिए ताकि हमें दिक्कत नहीं रहे। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरीके से हमने ये कपड़ा रख लिया है। अब इसको हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड कर लिया और जिस तरीके से ये कपड़े की कंडीशन हो रही फ्रेंड्स, तो इस पर यानी कि प्रेस भी लगा सकते हैं। तो प्रेस लगाने से ये सीधा हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमने इसको इस तरीके से यानी कि फोल्ड कर लेंगे हैं। फोल्ड कर लेने के बाद जो हमने कटिंग करी है तो उसी के अकॉर्डिंग हम ये दूसरा पार्ट भी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरीके से ये रख लिया है और अच्छी फिनिशिंग के साथ बिल्कुल अच्छा ध्यान रहे कि हमारा कपड़ा कम ना रहे, ना ही ज़्यादा निकले, क्योंकि अगर जो ज़्यादा कर लोगे तो आपका बैक साइड का पार्ट ज़्यादा रहेगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। तो फ्रेंड्स ना ही तो कम रहे ना ही ज़्यादा, तो उसी के अनुसार इसको कटिंग कर लेंगे।
अच्छे से हमने इसको, यानी कि अच्छी फिनिशिंग के साथ इसको रख लिया है और हम इसको कट कर लिया है। फ्रेंड्स, अब हमने ये जो थोड़े से हमने गहरे कम मुड्ढे करे हैं क्योंकि ये हमारा बैक पार्ट है। और फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर दो इंच निशान लगा लेंगे, यानी कि सॉरी ढाई इंच, और यहाँ भी चौड़ाई में ढाई इंच और लेंथ ली हमने इसकी छः इंच। तो लेंथ हमने छः इंच ली है, लेकिन आठ इंच का भी गला बना लेते हैं और सात का भी, लेकिन मुझे कम चाहिए तो मैंने कम ही रखा। तो फ्रेंड्स, हमने इस तरीके से इसका गला भी कट कर दिया। अब अब हम कट करेंगे बाजू। बाजू कुछ इस तरीके से कट कर लेंगे। पहले इसकी लेंथ नाप लेंगे। लेंथ है हमारी, यानी कि कंप्लीट हमें पंद्रह इंच चाहिए, तो हमने इसको इतना ही, यानी कि पंद्रह इंच हमें कंप्लीट चाहिए तो हम सोलह, साढ़े सोलह रख लेंगे। तो हमारा ये बहुत ही अच्छा, यानी कि बाजू बहुत बढ़िया हमारी बाजू बैठ जाएगी। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरीके से यहाँ पर नाप लिया है। और यहाँ पर मोहरी के लिए तो मोहरी हम रखेंगे यहाँ साढ़े पाँच इंच, क्योंकि हमें चार इंच चाहिए तो हम साढ़े पाँच इंच मोहरी रख लेंगे और इसको इस तरीके से यहाँ से कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरीके से कट कर लेनी है और कट करने के बाद कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पर इस तरीके से ढाल लाना है और इसको मिला करके हम इस इस तरीके से बीच में एक कट लगा देना है। और फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं मशीन के ओर, यानी कि मशीन के ओर जा कर के देखो कुछ इस तरीके से हमने, मैंने नीचे टेट्रॉन रख लेना है, फिर कपड़ा रख लेना है, फिर हमें जो हमारा कुर्ता है वो रख लेंगे। तो इसे जिधर हमने ये रखा है टेट्रॉन वगैरह, तो उधर हमारा सीधे की साइड है कुर्ते की, जिधर से हम सिलाई लगा रहे हैं इस टाइम, ये हमारी उल्टी साइड है। तो फ्रेंड्स, हम सीधे की साइड से लगाते हुए उल्टी साइड को ले आएँगे इस तरीके से, और हम भी हमने बीच में ला करके रोक लिया है और बीच में ला करके इसी के अकॉर्डिंग हमें सिलाई लगा देनी है। और आपका गला बड़ा है हो जाए तो इसको कम भी सिल सकते हैं, यानी कि कम भी सिलाई लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम यहाँ पर इसको कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद देखो टेट्रॉन हमारा सबसे नीचे है और उसके बीच में हमारा कपड़ा है, फिर ऊपर से हमने ये कुर्ता रख दिया, यानी कि कुर्ती रख दी। तो फ्रेंड्स, अब हम इस पे यहाँ पर सिलाई कर लानी है। ये छोटे-छोटे हम कट लगा देंगे कुछ इस तरीके से हमने ये कट लगा दिए हैं। कट लगाने से हमारे गले में अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। तो इस तरीके से हम इसमें कट लगाते हैं और अच्छी फिनिशिंग के साथ इसको बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, जो हमारा एक्स्ट्रा है हम उसको कट कर लेंगे। देखो इस तरीके से हमने ये कट कर लिया और इसको यहाँ पर सिल लेना है। चारों साइड से हमें इस तरीके से ही कर लेना है। तो हमारा ये गला बन करके कंप्लीट होने जा रहा है फ्रेंड्स। और इसलिए हमने छोटे छोटे कट लगाए ताकि हमारे गले में फिनिशिंग बढ़िया आए। तो फ्रेंड्स, हमने इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। फोल्ड देखो हम इस तरीके से कर लेना है तो हमारा गला बन करके ये कंप्लीट हो गया। अब हम जोड़ते हैं शोल्डर। अब नंबर हमारा है शोल्डर का, यानी कि बैक गले का और फ्रंट गले का, दोनों का मिला करके हम शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखो मैंने इस तरीके से ये आड़ी पट्टी काटी, यानी कि उरेबी पट्टी कट करी है। उरेबी पट्टी कट करने के बाद देखो इस तरीके से अब हम उसका बैक गला बना देंगे, यानी कि बैक पार्ट उठाया और उसका गला हम बनाने लगे। तो कुछ इस तरीके से हम इसका गला बना करके कंप्लीट कर लेना है। तो फ्रेंड्स हम इस तरीके से रख करके चारों साइड हम यानी कि गोलाई में सिलाई लगा देंगे। अगर इस तरीके से हम उरेबी पट्टी बनाते हैं तो उसमें ज़्यादा बेटर होता है, यानी कि ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग आती है। लेकिन हम बगैर उरेबी पट्टी लगाएँगे तो उसमें फिनिशिंग नहीं आएगी। तो फ्रेंड्स अब हमें किनारे किनारे सिलाई लगाते जाना है और फिर इसको तुरपन से यानी कि सुई धागे से हम इसको फोल्ड कर देंगे, अंदर की साइड इसको तरफ़ देंगे। तो फ्रेंड्स हमने इस तरीके से ये गला बना दिया है। अब हम जोड़ लेंगे यानी कि शोल्डर। तो फ्रेंड्स ये जो हमने इस तरीके से रख करके हम इस तरीके से तुरपन कर लेंगे अंदर की साइड से, लेकिन हम कुर्ता बनाने के बाद यानी कि पूरा सिलाई का काम कंप्लीट करने के बाद हम उस पर तुरपन भी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने इस तरीके से करनी है, यानी कि मैं आपको बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरीके से अब हम यहाँ पर ये ज्वाइंट कर लेना है। कुछ इस तरीके से हमने ये शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं। और शोल्डर ज्वाइन ज्वाइंट करने के बाद देखो इस तरीके से हमने दोनों शोल्डरों को इस तरह से ही ज्वाइंट कर लेना है। अब हम इसको थोड़ा सा जगह छोड़ने के बाद, क्योंकि हमें सुई धागे से उसको और तरीके से कंप्लीट करना है। तो फ्रेंड्स हमने कुछ इस तरीके से हमारा ये बन चुका है। अब हम इसको बाजू में यानी कि बाजू लगा देंगे कुछ इस तरीके से। तो जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा निकले हम उसको कटिंग कर देंगे। कटिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स हमने देखो यहाँ रखते हुए अब हम अच्छे से सिलाई करते जाएँगे और बाजू हमारी लग जाएगी ये। देखो फ्रेंड्स हमारी बाजू कंप्लीट होने जा रही है और इधर के साइड से भी हम बाजू को लगा देना है। देखो फ्रेंड्स हमने ये बाजू भी लगा दी और ये बाजू हमारी कंप्लीट हो जा रही। हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी हर न्यू डिज़ाइनर वीडियो सिलाई से संबंध देखनी है तो जल्दी से जाइएगा। आप नए हैं और मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो जल्दी से जाइएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में लिखना ना भूलें और लाइक करना ना भूलें फ्रेंड्स, क्योंकि मेरी हर न्यू डिज़ाइनर वीडियो सिलाई से संबंध आपको मिलती रहेंगी। अब फ्रेंड्स, मैंने कुछ इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। देखो ये मेरी फिटिंग है, फिटिंग का मैंने निशान पहले ही लगा करके कंप्लीट कर लिया था ताकि हमें दिक्कत ना रहे सिलने में, और इसी के अकॉर्डिंग हम सिलाई लगाते जाएंगे। यानी कि यहाँ पर हमें पता चल गया कि हमें कौन सी फिटिंग लगानी है और कहाँ पे लगानी है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें सिलाई लगाते जाना और अच्छी फिटिंग आएगी क्योंकि हमने ये पहले ही नाप करके रख लिया है। तो फ्रेंड्स, ये हमने नीचे की साइड यानी कि लेस पट्टी लगा रहे हैं, इसको लेस भी नहीं कह सकते क्योंकि हमने ये पाइपिंग पट्टी बनाई है और इसको लगा देंगे ऊपर नीचे। यहाँ पर मैंने पाइपिंग पट्टी लगाने के बाद यानी कि पाइपिंग बनाई और इसको यहाँ पर नीचे की साइड ज्वाइन कर देंगे बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ। फ्रेंड्स देखो हमने इस तरीके से यहाँ पर इसको ज्वाइन कर लेना है और ज्वाइन करने के बाद कुछ इस तरीके से ऊपर की साइड भी हम सिलाई लगा लेनी है। देखो मैंने ऊपर की साइड भी सिलाई लगा ली है और ऊपर की साइड भी सिलाई लगाने के बाद हम कुछ इस तरीके से अब हम इसको अच्छी फिनिशिंग के साथ इसको यानी कि लगा चुके हैं। अब हम इसको कट कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अब हम जो साइड में दा यानी कि चाक होते हैं उनको बना लेंगे। पहले इसको हम नाप लेंगे कि हमें कितनी सिलाई यानी कि कितना दावन चाहिए, तो हमारा जो एक्स्ट्रा होगा उसको हम इसी के अंदर ले लेंगे, यानी कि साइड में चाक के अंदर हम इसी सिलाई में ले लेंगे जो हमारा एक्स्ट्रा है। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ इस तरीके से बनाते जाएंगे इन्हें। तो ये हमने थोड़ा लंबी चाल से बना लेंगे क्योंकि इन पे हमें तुरपन करनी है। तो फ्रेंड्स, हम इसको इस तरीके से घुमा करके यहीं पे ही सुई इसके अंदर ही रहनी चाहिए ताकि हमारा कपड़ा इधर उधर ना जाए और इसको कपड़े को घुमा लेना चाहिए कुछ इस तरीके से फ्रेंड्स। तो हमने ये घुमा लिया है। अब हमारी ये कुर्ता बन करके कंप्लीट होने जा रहा है फ्रेंड्स। देखो इस तरीके से हमने कुर्ता बना लिया है। फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय बाय।